IAS officer Suhas Elwai Thailand Open international para badminton championship में सिल्वर मेडल जीतने के बाद अपने होम टाउन लौट आए हैं। उन्होंने पुरुष एकल और पुरुष युगल दोनों ही कैटेगरीज में सिल्वर मेडल हासिल किया है, जबकि उनकी पत्नी रितु सुहास ने हाल ही में मिसेस India का खिताब जीता था। Lucknow लौटने के बाद सुहास एलवाई से जी मीडिया संवाददाता ने बातचीत की और जाना कि वो अपनी उपलब्धियों और अपना काम दोनों कैसे मैनेज करते हैं। सुनिए।
पैरा ओलंपिक के बैडमिंटन गेम में सिल्वर और ब्रॉन्ज जीतने वाले सुहास एलवाई EXCLUSIVE जी मीडिया से बात करने के लिए मौजूद हैं। पहले तो सर आपको बहुत बहुत बधाई।
धन्यवाद।
किस तरह से पूरे टूर्नामेंट को आप देखते हैं? एक तरफ आपका काम, दूसरी तरफ ये टूर्नामेंट।
दोनों ही बहुत महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि भगवान की कृपा से इस देश के एक बहुत ही समाज सेवा में अगर सर्वोच्च स्थान में सिविल सेवा करने का मौका भी मिला है, जिसमें विभिन्न महत्वपूर्ण पदों पर रहने की, रहने का मौका भी मुझे मिला है, और एट द सेम टाइम भारत को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिनिधित्व करने का भी मौका मिला है स्पोर्ट्स में। जो पल जब आप मेडल जीतते हैं, जब आप बाकी देशों के झंडे के साथ भारत की झंडा भी ऊंचा करने का एक मौका मिलता है, वो पल हमेशा एक ज़िंदगी भर याद रहता है। जब आप पहली बार नौकरी पाते हैं, जब आप शादी करते हैं, तो उसी लेवल में आपको लगता है कि जब देश के लिए खेलने खेलना ही बहुत महत्वपूर्ण बात है और गर्व की बात है, और साथ में देश के लिए मेडल जीतना तो एक बहुत ही अच्छा लगता है। इसके लिए वर्णन के लिए शब्द नहीं है। मुझे लगता है कि बट स्पोर्ट्स इज़ ऑलवेज कि हर टूर्नामेंट एक नया गेम होता है कि जब मैच शुरू होता है ज़ीरो ज़ीरो से ही हर मैच शुरू होता है, तो इसलिए हमेशा खिलाड़ी को बेहतर बनने के लिए कोशिश करती रहनी चाहिए।
आप कई जगह पर डीएम भी रह चुके हैं, किस तरीके से मैनेज करते हैं पूरा अपने गेम को और किस तरह से आपने इस प्रतियोगिता के लिए तैयारी की?
जिलाधिकारी पद पर रहते हुए टाइम निकालना थोड़ा मुश्किल होता है। दिन में एक से डेढ़ घंटे या दो घंटे से ज़्यादा मिलना मुश्किल है। Lucknow में समय मिलता है। यहाँ विशेष रूप से ट्रेनिंग किया था इंडोनेशियन कोच और बैडमिंटन एकेडमी में विभिन्न National और इंटरनेशनल प्लेयर्स के साथ, क्योंकि बैडमिंटन में दो चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण हैं, फिटनेस और टेक्निक। जब फिटनेस बहुत अच्छी रहती है तभी हम अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे जो यूरोप के और एशिया के China, Indonesia, Malaysia, Japan, France, Denmark, उनके खिलाड़ियों के साथ हम कम्पीट कर पाते हैं। और आज की तारीख में सब लोग बहुत ही स्पेशलाइज्ड टेक्निकल स्किल्स डेवलप करते हैं। तो आप लोग भी टीवी में देखे होंगे, सिंधु और ओकुहारा के मैच देखे होंगे, तो आपको महसूस करता होगा कि दोनों खिलाड़ी एक दूसरे को बहुत अच्छे से जानते हैं। वैसे आज की तारीख में हर एक खिलाड़ी का वीडियो दूसरे के पास रहता है। इसके बाद नेक्स्ट जो मैटर करता है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मेंटल फिटनेस, कि कैसे हम अगर जैसे 21 का गेम है कि 20 साल में कैसे हम अपने आप को मेंटली स्ट्रांग रखते हैं। And after this as they say chance भी मैटर करता है, क्योंकि सक्सेस ऐसी चीज़ है कि सक्सेस पाने के बाद तो बहुत अच्छा लगता है, बट हमेशा सक्सेस मिलता नहीं है। कभी मैं ऐसे मैचेस भी खेला हूँ जहाँ आधे मिलीमीटर में मैं हारा हूँ और आधे मिलीमीटर में जीता भी हूँ। सो यही एक खेल की खुशी है और दैट इज़ स्पोर्ट्स.
आपके घर में दो दो खुशियां आई, पहले मैम ने मिसेस India का खिताब जीता, उसके बाद आपने दो दो ट्रॉफी जीती। किस तरीके से देखते हैं, कैसे घर मैनेज कर पाते हैं आप?
मैं अपनी वाइफ को भी बधाई देना चाहता हूँ, आपके माध्यम से जी मीडिया और जनता की तरफ से भी बधाई देना चाहता हूँ। जब वो जीती थी खिताब तो मैं भी बाहर था टूर्नामेंट के सिलसिले में, दस दिन बाद ही उनको उनसे मिल पाया। और ये मैं ये हमेशा महसूस किया हूँ कि घर में पत्नी ज़्यादा मेहनत करती है। तो it is the it is the case in all houses. सारे घरों में मैंने जनरली महसूस किया है कि जो ख़ास तौर पे वर्किंग वुमेन होती है, जो बाहर भी काम करती है, बच्चों को भी देखती है, घर भी मैनेज करती है, इसमें ज़्यादातर जो क्रेडिट जाना चाहिए वो घर की धर्म पत्नी को ही जाना चाहिए और हमारे घर में भी यही कहानी है।